जब उन पर मुकदमा हो जाएगा तो देश भर में कहीं नौकरी नहीं मिलेगा, उसका तो भविष्य अंधकार में कर दिया। और एक रुपया नहीं, ये नीतीश कुमार जी हैं, ये नीतीश कुमार जी की कार्यकुशलता का परिणाम है कि bihar जो चरवाहा विद्यालय के नाम से जाना जाता था, आज bihar में टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के नाम से जाना जाता है। तो भगवान से जाकर प्रार्थना करिए, हे भगवान, पांचों पांच उंगली अलग अलग काहे दिए हैं, पांचों को बराबर कर दीजिए। कुछ नहीं, सरकार अपने तयशुदा रास्ते पर चल रही है।
देख रहे ek news24. नीतीश सरकार में शिक्षक अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज क्यों? अपने हक की लड़ाई के लिए आवाज उठाने पर पुलिस द्वारा बल प्रयोग क्यों? वही बात है, क्या नीतीश सरकार शिक्षक अभ्यर्थियों को आवाज दबाना चाहते हैं? इसी सिलसिले में बातचीत करने के लिए जदयू एमएलसी नीरज कुमार जी हैं अभी हमारे साथ, इस पर बात करते हैं इनसे। सर क्या कहिएगा, जिस तरह से शिक्षक पर लाठीचार्ज की जा रही है
शिक्षक कहाँ हुए अभी? ये अभ्यर्थी है ना, ये प्रतिबंधित क्षेत्र है ना, माननीय उच्च न्यायालय वहाँ है, राजभवन है, माननीय मुख्यमंत्री का आवास है, ये प्रदर्शन करने का जगह है।
अभ्यर्थी शिक्षकों पर? जी। अच्छा।
अरे उसके लिए नियत स्थल है ना, प्रक्रिया है ना।
जी, जी।
गर्दनी बाग में कोई भी लोकतंत्र में अपनी बात कह सकता है, धरना दीजिए, वहां पर अनुमति ले लीजिए, जिला प्रशासन का पदाधिकारी रहता है, आप bpsc के सेक्रेटरी से मिलना, जिससे मिलना हो मिल लीजिए, लेकिन हमारी शर्तों पर यह हो, यह संभव नहीं होता है।
जी।
शिक्षक अभ्यर्थी अगर माना जाएगा उसको तो लाखों संख्या थी, ये लाखों लोग आए थे।
हम्म।
और दूसरा सवाल है कि जो साधारण परिवार के बच्चे हैं, वो बच्चे तो यहाँ आंदोलन में आ गए किसी के बहकावे में।
हम्म।
अब मुकदमा होगा तो उनका तो नाम दर्ज होगा, तो राष्ट्रीय जनता दल के लोग जमानतदार बनेंगे।
बिल्कुल नहीं।
आज जब उन पर मुकदमा हो जाएगा तो देश भर में कहीं नौकरी नहीं मिलेगा, उसका तो भविष्य अंधकार में कर दिया। और एक रुपया नहीं, ये नीतीश कुमार जी हैं, चमन्नी पैसा नहीं लगा है किसी को शिक्षक बहाली में, पदस्थापन में। यही bihar है, यही पटना है, जहां नौकरी के बदले में 43 बीघा 12 कट्ठा 16 धूर लालू जी को जमीन है। ये नौकरी से कमाए थे ये। और यही नीतीश कुमार जी हैं कि नौकरी दिए तो 4 आना पैसा किसी को नहीं लगा है, पोस्टिंग में भी नहीं है। तो भाई आप यह बात समझना पड़ेगा ना। हाँ, आपको कहीं लगता है कि शिक्षक निर्वाचन में, सॉरी, शिक्षक की बहाली की प्रक्रिया में कहीं कोई परेशानी है तो बताइए। क्या कहा जाता था कि जिला नियोजन इकाई में सब जगह जिला में फॉर्म भरना पड़ता है, परेशानी होती है। तब राज्य स्तर पर bpsc ने आयोजित किया, उसके लिए भी परेशानी। ऐसा नहीं है। और देश भर में शिक्षक छात्र अनुपात देश में नंबर वन में bihar है। ये नीतीश कुमार जी की कार्यकुशलता का परिणाम है कि bihar जो चरवाहा विद्यालय के नाम से जाना जाता था, आज bihar में टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के नाम से जाना जाता है।
लेकिन सर जो अभर्ती शिक्षक है उनका कहना है कि जब तक मेरी मांगे जिस तरह से नीतीश कुमार बोलते हैं डबल इंजन की सरकार है, अगर नहीं पूरा की जाएगी तो हम आंदोलन करेंगे।
नहीं, आंदोलन करिए आप, गंगा जी में खड़ा होकर आंदोलन करिए, कौन रोक रहा है आपको? तो bpsc का ऑफिस है ना, ऑटोनॉमस बॉडी है ना, तब तो हाईकोर्ट में कल प्रवेश कर जाइएगा आप। माने जिसके बहकावे में कर रहे हैं तो हम लोग आंदोलन करके आए हैं ना। हम लोग लालू जी के परिवार में तो जन्म नहीं लिए, सोना का चम्मच लेके तो जन्म नहीं लिए थे हम लोग। तो किसी के बहकावे में आंदोलन अगर आप कर रहे हैं तो आप अपने भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। शिक्षक बहाली की प्रक्रिया को कोई भी बाधित करने की कोशिश करेगा, यह कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सरकार नियत समय पर बहाली की प्रक्रिया प्रारंभ की है, नियत समय पर रिजल्ट देंगे, बगैर एक कट्ठा जमीन लिए हुए, बगैर एक पैसा लिए हुए उसका पदस्थापन भी होगा।
जिस तरह से पुलिस द्वारा बल प्रयोग किया जा रहा है, उनका कहना है कहीं ऐसा तो नहीं है कि नीतीश कुमार जी जो नीतीश सरकार की जो है कि आवाज़ दबाना चाहती है भर्तियों का।
काहे के लिए दबाएगा भाई? मैंने काहे के लिए? शिक्षक का बहाली हम कर रहे हैं तो वो अपना घरवास वेतनमा देंगे कि सरकार के राजकोष से जाएगा? तो आपके शर्त पर बहाली हुआ तो सही, तो खराब ऐसा होता है कहीं?
नहीं हुआ तो खराब।
तो भगवान से जाकर प्रार्थना करिए, हे भगवान, पांचों पांच उंगली अलग अलग काहे दिए हैं, पांचों को बराबर कर दीजिए।
अब इस पर क्या एक्शन लिया जाएगा सर, क्या लगता है?
कुछ नहीं, सरकार अपने तयशुदा रास्ते पर चल रही है। शिक्षकों की बहाली का जो प्रक्रिया है वह बहाली की प्रक्रिया पारदर्शी है। सरकार पारदर्शी तरीके से समय सीमा में नियुक्ति कर देगी और देश भर में, फिर मैं बोल रहा हूँ, शिक्षकों की बहाली हमने सबसे ज्यादा किया। हर पंचायत में विद्यालय खोले हैं। 135 को चरवाहा विद्यालय बनाया था नहीं लोग। आई बताइए तो कह रहे ये आठवां नौवां वाला पास वाला भाषण दे रहा है शिक्षक बहाली पर। मैंने इलाज नहीं लगता है बोलने में कि हम आठवां नौवां पास हैं और शिक्षक बहाली पर बोल रहे हैं। कल मेडिकल कॉलेज पर बोलिएगा, इंजीनियरिंग कॉलेज पर बोलिएगा। और साढ़े चार रुपया महीना में चरवाहा विद्यालय में पढ़ाई होता था और नीतीश कुमार जी पाँच रुपया महीना में पॉलिटेक्निक पढ़ा रहे हैं। और तब अंतर समझ में नहीं आता तो भगवानों ने मदद करेंगे।
तो क्या लगता है कि सर जिस तरह से ये लोग कहीं रोड पकड़ रहे हैं, जिस तरह आंदोलन कर रहे हैं, क्या इन लोग का करने से कोई प्रॉफिट हो पाएगा?
प्रॉफिट तो नहीं होगा, माँ बाप के अरमान में आग लगा देंगे। और नेताजी का कुछ नहीं होता है, वो नेताजी रहता है ना उस सब में, उस सबको कभी ना मुकदमा होता है ना माथा फूटता है।
जी जी।
वो तो देख लेता है दूरे से, वो फरार। और जिस फॉलोअर है वो फंसे। नेताजी का को नाम देखे हैं?
बिल्कुल नहीं।
गलती से नहीं, विपक्ष के विधायक अपने घर में रखेंगे, जो भाषण दे रहे हैं, भसनिया जो लोग हैं, शिक्षक अभ्यर्थी को अपने घर में रखें तो घर में नहीं रखेंगे, वो अपने माँ बाप के गाढ़ी कमाई का पैसा, और हम तो स्कॉलरशिप देते हैं ना जी, समाज के सारे तबके के बच्चों को स्कॉलरशिप देते हैं। माँ बाप पर पढ़ाई का बोझ नहीं डाला हमने। नीतीश कुमार जी ने स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड बनवाया, चार लाख रुपया तक, जाओ पढ़ो देश भर में कहीं। कोई माँ बाप यह नहीं कह सकता है कि वित्तीय बोझ हमको सामान्य पढ़ाई के लिए पाँच सौ रुपया महीना में मेडिकल पढ़ा रहे हैं, दस रुपया महीना में इंजीनियरिंग पढ़ा रहे हैं, पाँच रुपया में पॉलिटेक्निक पढ़ा रहे हैं, और चरवाहा विद्यालय पढ़ाते थे साढ़े चार रुपया में। तो इस bihar का सर्वनाश करने के लिए कोई अगर चाहेगा, ये बताइए तो सुनते हैं कि आभार यात्रा में निकलने वाले हैं। हम सुने हैं, हम कही तो ये चार गो सीट पर आभार यात्रा निकलता है। अरे चार तो विशेष जगह जरूरत पड़ता है ना भाई, वो बांस घाट, गुलबी घाट, यही सब जरूरत पड़ता है। तो राजनीति का अर्थ ही सज गया है। अरे भार यात्रा आप निकालिए, ज्यादा अच्छा रहेगा कि हम चालीस में चार जीते, माने हमारा बटखारा है अढ़ाई सौ ग्राम का, और हम लोग निकालें तो बात तो है कि तीस सीट पर हम जीते।